आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ respect to time तो हम जानते हैं कि जो displacement current की equation होती है यह होती है हमारी epsilon naught A divided by separation D और यह DV divided by DT और इसको हम लिख सकते हैं epsilon naught multiplied by A और DE divided by DT तो हमें सारी values दे रखी हैं तो displacement current है हमारी 6 epsilon naught होता है 8.85 multiplied by 10 to the power minus 12 area हमें दे रखा है 0.04 और यह हो गया multiplied by DE divided by DT तो यहां से जब इसको हम solve करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा rate of electric field मिल जाएगा with respect to time 1.69 multiplied by 10 to the power 10 volt per meter second और इसको हम nearly लिख सकते हैं 1.7 into 10 to the power 10 volt meter inverse second inverse तो option 1 क्या होगा यहां पे हमारा answer बन जाएगा क्लासिक स्ट्वेल से लेके NEET IIT जही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर क्लासिक स्टूब्स आट चार्सो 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 चार